आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Music Player के अंदर आप जो जो भी सॉन्ग्स सुनते हैं तो उसके अंदर यहाँ पर आपको कुछ ऐसा लिख कर आता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सिंबल होता है। तो ये सिंबल्स के मीनिंग क्या क्या होते हैं बताऊंगा इस वीडियो में। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और लास्ट एंड तक देखिए। अगर आप स्किप करेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहली चीज़, इसका जो सिंबल होता है यहाँ पर ये क्रॉस एरो का रहता है, यानी जो भी आप सॉन्ग्स यहाँ पर सुनते हैं वो रैंडमली यहाँ पर आते हैं। तो ये रैंडमली का सिंबल होता है, जिससे रैंडमली यहाँ पर एक सॉन्ग होने के बाद दूसरा कोई भी सॉन्ग आ जा सकता है। सेकेंड ऑप्शन यहाँ पर आपको ये दिखाई देता है, यहाँ पर आपको गोल यहाँ पर एरो का सर्कल दिखाई देता है, यानी जितने भी सॉन्ग्स रहेंगे आपके सॉन्ग्स पूरे ख़त्म होने के बाद फिर से वही लाइन से आपको सॉन्ग्स सुनाई देंगे। अगर आप फिर से इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको तीसरा ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पर वन लिख कर आएगा बीच में। इसका मतलब ये होता है कि जो भी सॉन्ग होता है वो ख़त्म हो जाता है, फिर से वही सॉन्ग आ जाएगा। इसका ये मतलब होता है। रिपीटली होता है, रिपीटेड सॉन्ग यहाँ पर आपको सुनाई देगा ख़त्म होने के बाद एक ही सॉन्ग, लेकिन इसका मतलब सभी सॉन्ग्स आपको दोबारा सुनाई देंगे जब पूरे सॉन्ग्स ख़त्म हो जाते हैं तो। और इसका मतलब रैंडमली कोई भी सॉन्ग आपको सुनाई देगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिए। Thank you very much.